Welcome to my YouTube channel. आज हम लोग देखेंगे क्लास सिक्स के साइंस का पहला पार्ट। पहला पार्ट हमारा है भोजन, हमारी मूल आवश्यकता, फूड आवर बेसिक नीड्स, यानी भोजन हमारी मूल आवश्यकताओं में से एक है, जैसा कि आप लोग जानते भी हैं। आगे देखते हैं, भोजन वह पदार्थ है जो शरीर को स्वस्थ बनाए रखने हेतु आवश्यक पोषक तत्व तथा ऊर्जा प्रदान करता है। अर्थात भोजन से हम अपने शरीर को स्वस्थ बनाए रखते हैं और भोजन से भी पोषक तत्वों और ऊर्जा की प्राप्ति होती है। सभी सजीव को जीवित रहने के लिए भोजन की आवश्यकता होती है। जैसा कि आप जानते हैं, हम हुए या जीव जंतु हुए, उनको जीवित रहने के लिए भोजन की आवश्यकता पड़ती है। भोजन में उपस्थित वह रसायन जो शरीर के लिए आवश्यक होते हैं, पोषक तत्व कहलाते हैं। यहाँ पर दिया है, भोजन में उपस्थित वह रसायन जो शरीर के लिए आवश्यक होते हैं, पोषक तत्व कहलाते हैं। ये तो था हमारा भोजन और पोषक तत्व। भोजन के कुछ कार्य हमारे हैं, फंक्शन ऑफ फूड्स। भोजन के चार प्रमुख कार्य हैं। यह शरीर के विभिन्न जैव प्रक्रम हेतु ऊर्जा प्रदान करता है। हमारे जो शरीर के जैव प्रक्रम है, जैसे हमें कोई कार्य करना, उसके लिए ऊर्जा प्राप्त दान करता है हमको। यह कोशिकाओं के टूट फूट की मरम्मत करने में मदद करता है। आप जानते हैं कि भोजन के द्वारा जो हमारी कोशिकाएं टूट फूट जाती हैं, भोजन से ऊर्जा प्राप्त होती है और फिर वह अपनी जैसे शुद्ध हो जाती हैं, अच्छी तरह विकसित हो जाती हैं। फिर यह विभिन्न रोगों से शरीर की रक्षा करता है तथा इसे स्वस्थ एवं तंदुरुस्त बनाए रखता है। आप जानते हैं भोजन से हमारे शरीर की रक्षा होती है और भोजन से ही हम स्वस्थ और तंदुरुस्त रहते हैं, जैसा कि आप लोग जानते भी हैं। अगला पॉइंट है, यह शरीर की वृद्धि एवं विकास में सहायता करता है। आप जानते हैं कि अगर शरीर को भोजन और पोषक तत्व समय से न मिले तो शरीर की वृद्धि एवं विकास होना असंभव हो जाएगा। आगे की ओर बढ़ते हैं। आगे हमारा भोजन के स्रोत, सोर्स ऑफ फूड, यानी भोजन हमें कहाँ से प्राप्त होता है। हम पौधों एवं जंतुओं से भोजन प्राप्त करते हैं। जैसा कि आप जानते हैं पौधों एवं जंतुओं से भोजन प्राप्त होता है। आप जानते हैं कि हरे पौधे अपना भोजन कार्बन डाइऑक्साइड, जल एवं सूर्य के प्रकाश से स्वयं बनाते हैं, अतः वे उत्पादक या स्वपोषी कहलाते हैं। उत्पादक या स्वपोषी वो वे होते हैं जो अपना भोजन स्वयं बनाते हैं। जैसा आप जानते हैं कि पेड़ पौधे अपना भोजन स्वयं बनाते लेते हैं, इसलिए उन्हें उत्पादक या स्वपोषी कहते हैं। और हम लोग जैसे हुए जीव जंतु, मनुष्य, ये सभी विषमपोषी होते हैं, क्यों? क्योंकि ये दूसरे पर निर्भर होते हैं। जो भोजन उनके अपने उपयोग के अतिरिक्त बच जाता है वह उनके विभिन्न भागों में संचित हो जाता है। आगे हमारा है जड़।
जड़ पौधे का वह भाग है जो जमीन के अंदर जल एवं पोषक पदार्थों को मिट्टी से अवशोषित करने में सहायता करता है। शकरकंद, गाजर, मूली, शलजम आदि जड़ों कुछ ऐसे उदाहरण जिन्हें हम खाते हैं। ये सभी हमारे जड़ के अंतर्गत है। जैसे चित्र में शलजम, शकरकंद, गाजर, मूली भोजन स्रोत के रूप में जड़, यानी यह इनकी जड़ों को हम भोजन के रूप में ग्रहण करते हैं। कुछ हमारा है क्रियाकलाप। क्रियाकलाप को देखते हैं। क्रियाकलाप में हमारा है मूली, शलजम या एक शकरकंद का अवलोकन कीजिए। यह जड़ें फूली हुई होती हैं क्योंकि इनमें पत्तियों द्वारा बनाया गया अतिरिक्त भोजन संचित होता है। यह रूपांतरित जड़ें कहलाती हैं। क्या आप किसी अन्य पौधे का नाम बता सकते हैं जिसकी जड़ में भोजन एकत्रित होता है? बहुत है, शलजम, शकरकंद, गाजर, मूली, ये सभी हमारी भोजन उसमें जाकर एकत्रित होता है। जड़ के रूप में हम तना को भी भोजन के रूप में लेते हैं। तना भूमि के ऊपर विकसित होता है। तना पौधों के अन्य भागों अर्थात जड़ों, पत्तियों, फूलों को आपस में जोड़ता है। यह पौधों को खड़ा रखता है। गन्ने एवं कमल का तना समानतः खाया जाता है। गन्ना और कमल का तना हम भोजन के रूप में ग्रहण करते हैं। कुछ हमारे पत्तियाँ जो भोजन के रूप में प्राप्त करते हैं हम। बंद गोभी एवं पालक पत्तीदार सब्जियाँ हैं जिन्हें खाने से पहले पकाते हैं। स्वादिष्ट सलाद पत्ता, तुलसी एवं धनिया की पत्तियाँ कच्ची खाई जाती हैं। सर्वाधिक पीने योग्य पेय चाय भी चाय की पत्तियों से तैयार होती है। भोजन प्रांत पचाने हेतु कुछ लोग पान चबाते हैं। ये सभी पत्तियाँ होती हैं। यह एक तरीके से हम भोजन के रूप में लेते हैं अपने स्वाद को बढ़ाने के लिए और भोजन को पचने के लिए। बंद गोभी भी, सॉरी, बंद गोभी, पालक हमारा पत्तियाँ हैं। अगला हमारा फल जो भोजन के रूप में हम प्राप्त करते हैं। फल एक परिपक्व अंडाशय होता है जिसमें बीज स्थित रहता है। फल अनेक प्रकार के होते हैं जैसे सेब, अंजीर, आम, अनार, केला, संतरा, खजूर, बेर आदि फल हैं। यह भी हम भोजन के रूप में प्राप्त करते हैं जो हमारे शरीर के वृद्धि एवं विकास के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण योगदान देते हैं और हमें बीमारियों से भी रक्षा करते हैं। पुष्प कलिकाएँ हैं जो भोजन के रूप में लेते हैं। फूल गोभी एवं ब्रोकली जिसे हम खाते हैं वास्तव में पुष्प हैं। हम इन सब्जियों को सलाद के रूप में कच्चे या विभिन्न व्यंजन में पकाकर खाते हैं। बीज, पौधों के बीज सुखाकर अथवा ताज़ा दोनों रूप में खाए जाते हैं। मटर, राजमा, सोयाबीन, चावल, मूंग, मक्का आदि ये सभी बीज हैं जिन्हें हम भोजन के रूप में प्राप्त करते हैं।
अगला हमारा पॉइंट है क्रियाकलाप। नीचे दिए चित्रों को से ध्यान से देखिए तथा इनके खाए जाने वाले भागों को पहचानिए। पौधे के कुछ अन्य खाने योग्य भागों के नाम भी लिखिए। जैसा आपको दिखाई दे रहा है चित्र में क्रम संख्या सरसों। सरसों का कौन सा खाने योग्य भाग है? इस पौधे के एक से अधिक भाग खाने योग्य हैं। बीज इसे मसाले व तेल के रूप में उपयोग किया जाता है, जैसा आप जानते भी हैं। पत्तियाँ इन्हें सब्जियों के रूप में खाते हैं। सरसों का साग पंजाब में बहुत प्रसिद्ध है। सरसों के साग सभी बच्चों ने खाया भी होगा और इनका उपयोग मसाले व तेल के रूप में भी करते हैं। क्रम संख्या दो हमारा है टमाटर। सब्जियों के रूप में इस्तेमाल होने वाला टमाटर वास्तव में फल है, इसे सलाद के रूप में खाते हैं। जैसा कि चित्र में आपको दिखाई दे रहा है, तीसरा नंबर क्या है, इसको आपको भरना है। चौथा नंबर क्या हमारा, इसको भरना है। और पांचवा नंबर क्या आपको भरना है, और सिक्स नंबर क्या हमारा, इसको भी आपको भरना है। पौधे के नाम लिखने हैं और खाने योग भाग का विवरण भी आप ही को देना है। यह आप लोग का वर्क है।